Delight IAS पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो एक बहुत ही शर्मनाक घटना जिसको लेकर पूरे भारत में इस समय रोष की स्थिति है, है ना। हर कोई परेशान है, हर कोई दुखी है इस चीज़ को लेकर और इस चीज़ को लेकर और इसके अगेंस्ट कहीं ना कहीं पे अपनी आवाज़ को बुलंद कर रहा है, है ना। क्या है ये घटना, किस तरीके से इसको अंजाम दिया गया, कौन इसके तहत पूरी तरीके से दोषी माना जा सकता है, इन सब चीज़ों को लेकर हम लोग गहराई से बात करेंगे। बहुत ही सेंसिटिव मुद्दा है, बहुत ही संवेदनशील चीज़ है, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है इस घटना को सुनने के बाद मन में। तो उस चीज़ को लेकर हम लोग थोड़ा सा बात कर लेते हैं क्योंकि इस बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले आप एक चीज़ देखेंगे कि पूरे देश भर में अगर आप देखेंगे डॉक्टरों का विरोध प्रदर्शन चल रहा है, है ना। कोलकाता का जो आरजी मेडिकल कॉलेज अस्पताल भी है ये, यहाँ पर एक जूनियर डॉक्टर के साथ दरिंदगी की गई है, जिसके चलते ना केवल पश्चिम बंगाल में बल्कि पूरे भारत में इसको लेकर रोष है ना। हालांकि स्वास्थ्य सेवाएं प्रभावित हुई हैं, कलकत्ता हाई कोर्ट भी इस मैटर में एंटर हो गया है। सबसे पहले क्या घटना है थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। देखो, 8-9 अगस्त की अगर हम लोग रात की बात करें तो ये एक ट्रेनी डॉक्टर हैं, है ना। ये अपने मेडिकल कॉलेज में रात में सेवाएं दे रही थी और बताया ये जाता है कि 12 बजे तक तो उन्होंने अपने दोस्तों के साथ डिनर भी किया है, है ना। इसके बाद ये लेडी मिली नहीं है, ये लड़की मिली नहीं। अगले दिन सुबह जब देखा गया तो ये अर्धनग्न अवस्था में पाई गई, है ना। तो सेमिनार हॉल था, वहाँ पे ये पाई गई। उस उस हॉल का जो सीसीटीवी कैमरा था वो वहाँ पे दिख नहीं रहा था, मतलब कुछ भी ऐसा सबूत जो है वहाँ पर हाथ नहीं लग रहा था। तो पहले तो जो डॉक्टर प्रशासन था उन्होंने ये बताया कि भाई मतलब लड़की ने आत्महत्या कर ली है। जो परिवार वालों का कहना है, लड़की के परिवार वाले जब रात में वो फ़ोन नहीं उठा रही थी तो अगले दिन सुबह कॉलेज पहुंचे, तीन घंटे तक उन्हें अंदर जाने नहीं दिया गया, है ना। और ये बोला गया कि आपकी बेटी ने सुसाइड कर लिया है, आत्महत्या कर ली है। तो कहीं ना कहीं पे चिंताजनक बात थी। उसके बाद किसी तरीके से तीन घंटे बाद उन्हें अंदर जाने दिया गया। तो लड़की की माता का माँ का ये कहना है कि जब मैंने अपनी बेटी को देखा तो वो एक बेड पर थी, है ना, उनके बॉडी पे किसी तरह का कोई कपड़ा नहीं था, पूरे जो फेस पर जो है खून लगा हुआ था, आंखों में कांच के टुकड़े थे। तो इस तरह की सिचुएशन जो है उन्होंने फेस की और देखी। सबसे बड़ी चीज़ है, इस तरह का दृश्य देखकर किसी भी इंसान का जो है वो दिल दहल जाएगा और ये फिर से याद दिलाएगा उस 2012 की रात की जब Nirbhaya वाला केस हम लोगों ने भारत में देखा और सुना था, ठीक है। तो इस तरह की कहानी फिर से हुई। उसके बाद इस मैटर में क्या हुआ, उसके बाद अगर आप देखेंगे चीज़ें तो जैसे अगले ही दिन जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि हत्या का मामला जो है पुलिस जो मेडिकल प्रशासन के द्वारा दर्ज नहीं करवाया गया है ना, और पुलिस ने भी आत्महत्या का ही केस एक बार दर्ज किया।
तो मैटर बहुत ज़्यादा ख़राब होने के बाद जो है कलकत्ता हाई कोर्ट ने इस मैटर का जो है संज्ञान लिया और हाई कोर्ट ने बहुत सारी चीज़ें जो हैं दिल्ली पुलिस से, कलकत्ता पुलिस से भी पूछी और ममता बनर्जी की सरकार से भी पूछी कि इतना टाइम क्यों लगा। सरकार ने ये माना कि हाँ हमसे गलती हुई है, तीन घंटे तक उनको रोक के रखा गया, ये तो काफ़ी शर्मनाक है, हम इसके लिए माफ़ी भी मांगते हैं। कहीं ना कहीं पे एक सरकार बैकफुट पर आई और हाई कोर्ट ने बहुत ज़्यादा लताड़ा ममता बनर्जी की सरकार को और कहा कि आपकी जो मशीनरी है पूरी तरीके से ये नाकाम सिद्ध हुई है इस पूरे मैटर में, है ना। और प्रशासन से बहुत सारे सवाल उन्होंने की, विपक्षी दल भी इस चीज़ को लेकर सवाल उठा चुके हैं। तो कहीं ना कहीं पे हाई जो हाई कोर्ट था उसने इस मैटर को सीबीआई को सौंप दिया, क्योंकि परिवार जो है पीड़िता का वो वही चाह रहा था कि जब तक इसकी जांच कोई स्वतंत्र एजेंसी नहीं करेगी, इवन केंद्र सरकार की कोई एजेंसी नहीं करेगी, तब तक इस मैटर में एक्चुअल में हुआ क्या ये सामने ही नहीं आ पाएगा, है ना। अगर हम लोग इसमें आरोपी को देखें तो इस पर्सन को गिरफ्तार किया गया है, इसका नाम संजय रॉय है। इसकी गिरफ्तारी तो अगले ही दिन कर ली गई थी, है ना। और इसको ब्लूटूथ के माध्यम से गिरफ्तार किया गया था, जो ब्लूटूथ वहां पे जो घटना के स्थल पर मिला था। उसके बाद अगर हम लोग देखें इवन इनके जो <clears throat> प्रिंसिपल हैं इस कॉलेज के, ठीक है, इन इन्होंने हालांकि पहले खुद से इस्तीफा दे दिया, इनका नाम संदीप घोष है। तो इन पर भी सवाल किए जा रहे हैं कि इन्होंने इस्तीफा दे दिया, फिर किसी अदर कॉलेज में इनको ट्रांसफ़र कर दिया गया, मतलब इनकी नियुक्ति कर दी गई। तो यहाँ पे भी हाई कोर्ट ने एक सवाल पूछा कि भाई आप इन पे तो सवाल बनता है कि आपने हत्या का मैटर क्यों नहीं दर्ज करवाया। अगर ये घटना आपके कॉलेज में हुई है, आप तीन घंटे तक वहाँ पर आपने उनकी फैमिली को रोक कर रखा, तो आप क्यों, कहाँ थे आप, क्यों एक्टिव नहीं किया आपने अपने आप को, या क्यों इस मैटर में आप एकदम जो है निष्क्रिय दिखाई पड़ते हैं, कौन है जिसको आप बचाने का प्रयास कर रहे हो। तो कहीं ना कहीं पे इन पे भी सवाल खड़े हुए हैं। ये पूरा मैटर अब जो है सीबीआई देख रही है। सबसे पहले बच्चों हमें एक चीज़ को समझना होगा कि देखो Nirbhaya वाला जो केस 2012 में हुआ था, है ना, 2012 में आपको पता है किस तरीके से जो है वहाँ पर चीज़ें नेगेटिव देखने को मिली थी, किस तरीके से जो है प्राइवेट पार्ट में गर्ल के बहुत सारी चीज़ों को डाल दिया गया था और उसकी बहुत बुरे तरीके से हत्या कर दी गई थी, है ना। इवन आप अगर देखेंगे इस मैटर में भी पहले तो जो जांच हुई और उसमें ये कहा गया कि एक ही पर्सन जिसकी अभी मैंने आपको फोटो दिखाई थी उसको गिरफ्तार किया गया कि वही बंदे ने जो है लड़के के साथ रेप किया है। लेकिन फिर जब मेडिकल जांच हुई उससे निकल कर आया, जो आपको पता है कि सीमन की बहुत सारी मात्रा उसके प्राइवेट पार्ट में पाई गई, तो ये निकल के आया कि अगर आप इतने इतना सीमन तो एक पर्सन का नहीं हो सकता है ना, तो इसमें बताया गया कि लगभग पाँच से ज़्यादा लोग इसमें मैटर में हो सकते हैं या दस लोग हो सकते हैं जिन्होंने इस लड़की के साथ, तो फिर ये तो घटना गैंग रेप पे हो गई ना। तो ये तो बड़ा ही दर्दनाक केस आप देख सकते हो। क्यों इस चीज़ को लेकर दिल्ली जो आपकी कलकत्ता सरकार है, कोलकाता की ममता बनर्जी की सरकार है, क्यों वो थोड़ा सा इसमें एक्टिव नहीं हो पाई, क्यों जो है वहाँ की कोलकाता पुलिस जो है वो थोड़ा सा पक्षपाती नज़रिया जो है क्रिमिनल्स के साथ अपनाती दिख रही है। यहाँ पर बहुत सारे सवाल जो हैं खड़े होते दिख रहे हैं, है ना। इस पूरे मैटर्स में अगर आप देखेंगे तो फिर उसके बाद में जैसे ये मैटर हुआ तो भारतीय चिकित्सा संघ ने तेरह अगस्त को डॉक्टर्स की सुरक्षा के लिए मेडिकल कॉलेजेस में एडवाइजरी जारी कर दी है।
है ना। तो बड़ी चिंताजनक चीज़ें हैं, इन सब चीज़ों को करना अभी ज़रूरी भी है, समय की मांग भी है। मैटर कहाँ पे है, कौन सी ऐसी चीज़ है जो हम इस इस चीज़ को इससे निकल नहीं पा रहे हैं। देखिए बच्चों, रेप वाला जो सेगमेंट है ना, रेप वाला, ये कहानी चलो ठीक है, बट अगर आप बा, बाकी सारी चीज़ें अगर समाज में देखोगे ना तो उन सब चीज़ों पे भी हमें फोकस करना होगा जो पैरेलल इसके होती हैं, है ना। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि कानून को कठोर कर दो। देखो, ऑलरेडी फांसी की सज़ा है, है ना, ऑलरेडी फांसी की सज़ा है, है ना, न्यायिक प्रक्रिया को भी तेज़ करने का प्रयास किया गया है, तो फिर अब इससे ज़्यादा और क्या सख्ती आप कानून से उम्मीद करते हो, है ना। या तो सऊदी अरब की तरह आप बिल्कुल ही पब्लिकली उसको मारें या वो करें, वो सब चीज़ें आप कर सकते हो, लेकिन भारत एक लोकतंत्र है तो हमें उस तरीके से, उस नज़रिए से ही सोचना होगा। हम अमानवीय तरीके से इनको ना मारें तो ज़्यादा बेटर है। दूसरी चीज़ ये है कि अगर हम लोग समाज की बात कर रहे हैं तो कौन सी चीज़ पे ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है, नैतिक मूल्यों पे ध्यान देने की ज़रूरत है। देखो, जब तक आप कानून को सख्त करते रहोगे, वो तो करना है ही है, उसको तो छोड़ना नहीं है, जो भी गलत हो उसको सख्त से सख्त सजा दी ही जानी चाहिए। इवन इससे भी सख्त अगर कोई कानून हो सकता है तो वो करने की जरूरत है। लेकिन क्या इससे चीज़ें खत्म हो पाएंगी? Nirbhaya केस के बाद आज अगर आप देखेंगे तो लगभग बारह साल और हो चुके हैं, पर ये मैटर्स थमने का नाम नहीं ले रहे। इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि हमारी मानसिकता में बदलाव नहीं आया है। जब तक लड़कों की मानसिकता नहीं बदलेगी, जब तक उनको बताया नहीं जाएगा, सिखाया नहीं जाएगा कि आपको महिलाओं का सम्मान किस तरीके से करना है, और इसके लिए ज़रूरी है परिवार, है ना। परिवार के माध्यम से ही मूल्य जो हैं आगे पहुंचते हैं। जब लड़के जो हैं अदग लड़कियों पे कमेंट करते हैं, लड़कियों के को लेकर घूर रहे होते हैं, इस तरह की चीज़ों को लेकर अगर वहाँ पे रोकने का प्रयास हमें करें तब जाकर चीज़ें ज़्यादा बेटर हो सकती हैं, है ना। बचपन से ही शिक्षा के माध्यम से स्कूल में हम लोग थोड़ा सा एथिक्स बच्चों को पढ़ाने का प्रयास करें। आज अगर आप देखेंगे भारत में मूल्यों का पतन किस हद तक हो चुका है, है ना। कोई भी रिश्ता आज जो है सेफ नहीं है। कहा जाता था कि लड़कियों को अनजान लोगों से डरने की ज़रूरत है, बट अगर आप खुद देखोगे तो परिवार में ही लोग उनके साथ गलत कर रहे हैं। पहले कहा जाता था कि कपड़ों को लेकर चीज़ें हैं, बट अगर आज पूरे कपड़े पहने हुए भी किसी नन के साथ अगर रेप कर दिया जाता है तो ये तो कहीं ना कहीं पे मानसिकता की बात है ना कि बार बार आप लड़कियों को टारगेट करोगे या ये कहोगे कि लड़कियों को बदलने की ज़रूरत है, तब तो बड़ी दिक्कत है, फिर तो ये मैटर कभी ख़त्म ही नहीं हो पाएगा। तो बदलने की ज़रूरत किसको है? लड़कों को, है ना। सरकार अपराध को लेकर सख्त सज़ा करे वो तो ज़रूरी है ही है, सख्ती बरतने की ज़रूरत तो है ही है, लेकिन इसके साथ साथ हमें मूल्यों पर भी काम करना होगा, हमें मानसिकता भी बदलनी होगी। महिलाओं को लेकर सिर्फ देवी देव देवियां अगर हम लोग मानते हैं तो सिर्फ उनको मंदिर में रखने की ज़रूरत नहीं है, घर में भी उनको देवी की तरह की तरह मानकर उनकी पूजा की जानी चाहिए, उनका सम्मान की जाना चाहिए, है ना। अगर हम लोग उनको रिस्पेक्ट नहीं दे सकते हैं, अगर हम सिर्फ अपनी बहन को अपनी बहन समझ सकते हैं, अदर किसी पर्सन की सिस्टर को बहन नहीं समझ सकते या बाकी चीज़ों को उनको उस तरीके का सम्मान नहीं दे सकते, तो फिर कहीं ना कहीं पे इस सिस्टम में सुधार होने की गुंजाइश या संभावना बहुत कम प्रतीत होती है। तो समझने की ज़रूरत यह है कि इस मैटर पे, पूरे मैटर में बहुत सारे लोग दोषी हैं। सबसे बड़ा दोषी सिस्टम और प्रशासन है। अभी तक महिलाओं को सुरक्षा देने में हम लोग फेल हुए हैं। अठहत्तर दिवस, स्वतंत्रता दिवस हम लोगों ने मनाया है, बट आज भी अगर भारत की महिला असुरक्षित महसूस कर रही है तो बहुत ही चिंताजनक स्थिति है। सब लोगों को मिलकर समाज को बेहतर बनाने का प्रयास करना होगा। सरकार सख्त रूप अपनाए, लेकिन माता पिता और हम सब मिलकर जो हैं, टीचर्स का भी एक बहुत बड़ा रोल बनता है, वो सबसे ज़्यादा बच्चों को थोड़ा सा इस सब मामलों में बात करने का, समझाने का, उनके अंदर अच्छे संस्कार डालने का प्रयास करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें, अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे तरीके से करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।